अगर आप c&W एम्प्लॉय हैं तो आप ये चीज़ समझ जाएं कि हमारा डीबी कैसे काम करता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि डीबी आखिर ब्रेक कैसे लगाता है। देखिए ये इतना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आज कोशिश करूंगा आसान शब्दों में समझाने की कि डीबी ब्रेक कैसे लगाता है। अगर आप एक रेल एम्प्लॉय हैं, c&W स्टाफ है, या फिर अगर आपके मन में इच्छा है ये जानने की कि train ka brake कैसे लगता है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अभी आपके सामने जो डायग्राम दिख रहा है, ये डायग्राम देखने में काफ़ी मुश्किल लग रहा होगा और ये मुश्किल है भी, ऐसा नहीं है। train का ब्रेकिंग सिस्टम अपने आप में पूरी एक किताब है और इसको एक दिन या एक वीडियो में कोई नहीं समझ सकता है। लेकिन आज के इस वीडियो में मुझे उम्मीद है कि मैं इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर दूंगा और आपके दिमाग में ये चीज़ भर दूंगा कि आखिर ब्रेकिंग सिस्टम कैसे काम करता है और डीबी इंटरनली कैसे फंक्शन करता है और ब्रेक लगाता है। बिल्कुल मेरी गारंटी है, अगर आप इस वीडियो को देख लेंगे तो समझ जाएंगे कि डीबी कैसे काम करता है। अब देखिए आपको मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगा, वीडियो छोड़ के बिल्कुल मत जाना, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको एनिमेशन, आगे मैं आपको एनिमेशन दिखाऊंगा कि एनिमेशन से कैसे काम होता है। लेकिन पहले ये Line Diagram देख लीजिए, फिर आगे हम देखेंगे, उसके बाद में बात करेंगे। चार्जिंग के दौरान डिस्ट्रीब्यूशन वाल्व, जिसे हम डीबी कहते हैं शॉर्टकट में, एआर और सीआर को, एक्सिलरी रिजर्वायर और कंट्रोल रिजर्वायर को पांच केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से चार्ज करता है, जबकि ट्विन पाइप सिस्टम में एआर को फीड पाइप से भी चार्ज किया जाता है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। सिंगल पाइप में एआर सिर्फ बीपी से चार्ज होता है, जबकि ट्विन पाइप सिस्टम में एआर बीपी से भी चार्ज होता है डीबी के माध्यम से, और एफपी के द्वारा भी चार्ज होता है डायरेक्ट। तो ट्विन पाइप और सिंगल पाइप में ये फर्क होता है। हमारी पूरी गाड़ी हम चार्ज करते हैं, जब उसमें हम एयर प्रेशर देते हैं तो बीपी से डीबी चार्ज होता है, डीबी सीआर को भी चार्ज करता है और एआर को भी चार्ज करता है, पांच केजी ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके अलावा ब्रेक एप्लीकेशन के टाइम, ब्रेक एप्लीकेशन के लिए जब बीपी प्रेशर को यानी ब्रेक पाइप के प्रेशर को ड्राइवर के द्वारा पांच केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से कम किया जाता है तो डीबी एआर का कनेक्शन बीसी से कर देता है और ब्रेक लग जाता है। नीचे डायग्राम देखिए, सीधा एआर का कनेक्शन बीसी यानी ब्रेक सिलेंडर के साथ हो गया है और ब्रेक लग जाता है। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि ब्रेक एप्लीकेशन के दौरान डीबी यानी डिस्ट्रीब्यूशन वाल्व एआर के कनेक्शन को बीपी यानी ब्रेक पाइप से काट देता है। यानी कि जब बीपी के प्रेशर को ड्राइवर कम करता है, प्रेशर को ड्रॉप करता है, तो डीबी क्या करता है, उस ड्रॉप होने वाले प्रेशर को सेंस कर लेता है, यानी डीबी समझ जाता है कि बीपी का प्रेशर कम हो रहा है। जब ऐसा होता है तो डीबी क्या करता है, एआर को बीसी से कनेक्ट कर देता है और फिर यहां पे ब्रेक लग जाता है। देखिए ये स्टेप बाय स्टेप होता है, ऐसा नहीं है कि जैसे ही थोड़ा सा प्रेशर कम हुआ डीबी एआर को बीसी से डायरेक्ट जोड़ दिया। ये स्टेप बाय स्टेप होता है, जितना स्टेप वहां कम होता है उतना ही स्टेप यहाँ पे डीबी एआर का प्रेशर बीसी में जाता है। ये बहुत डीपली हम कभी बात करेंगे, लेकिन आज के वीडियो में मैं बस आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश करूंगा कि डीबी कैसे फंक्शन करता है। अगले स्लाइड में आप देखेंगे कि डीबी कैसे फंक्शन करता है। अब देखिए यहाँ पे ब्रेक रिलीजिंग की बात करते हैं। ब्रेक रिलीज करने के लिए जब बीपी प्रेशर को पांच केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक बढ़ाया जाता है तो डीबी बीसी यानी ब्रेक सिलेंडर का कनेक्शन एग्जॉस्ट पोर्ट से कर देता है और ब्रेक रिलीज हो जाता है। अगर आप नीचे डायग्राम में देखेंगे तो बीसी के जो पाइप है वो नीचे डीबी के एग्जॉस्ट पोर्ट के साथ जुड़ गया है, यानी कि ब्रेक सिलेंडर का हवा जो है एग्जॉस्ट पोर्ट से बाहर निकल जाता है और ब्रेक रिलीज हो जाती है। इस टाइम एआर बीसी से कट जाता है। जब ब्रेक रिलीज होता है तो एआर जो होता है वो बीसी से कट जाता है और ये सारा काम कौन करता है, डीबी करता है। ये सारी कार्रवाई डीबी करती है। ब्रेक लगाने के टाइम एआर के प्रेशर को बीसी के साथ जोड़ देता है डीबी, और ब्रेक रिलीज करने के टाइम डीबी क्या करता है, एआर के प्रेशर को बीसी से पहले काट देता है, उसके बाद एग्जॉस्ट पोर्ट के साथ जोड़ देता है। तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। अगला स्लाइड। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट ग्राफिक है और इसी को मैं दिखाना चाहता था, और यहां मुझे उम्मीद है कि आज मैं आपके दिमाग से इस कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियर कर दूंगा कि आखिर में डीबी कैसे काम करता है, कैसे ब्रेक लगाता है। देखिए यहाँ पे जो व्हाइट कलर का जो आपको लाइन दिख रहा है, जो पाइप दिख रहा है, जो एआर से जुड़ा हुआ है, ये असल में एफपी है, फीड पाइप है, और जो यहाँ पे आपको ग्रीन कलर का पाइप दिख रहा है ये बीपी है, यानी कि ब्रेक पाइप है। तो अभी आप देखिए बीपी में यानी ब्रेक पाइप में दो बॉल, रेड कलर के दो बॉल दौड़ रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ, मैंने दिखाने की ये कोशिश की है कि हवा का प्रेशर आ रहा है, आगे भी जा रहा है और यहाँ से डर्ट कलेक्टर से होते हुए डीबी में आ रहा है और डीबी से एआर में जा रहा है। तो जब ये ब्रेक रिलीज रहता है, यानी जब हम ब्रेक रिलीज रखते हैं, तो जो ये हमारा बीपी का प्रेशर है वो हमारे सीआर में भी चार्ज हो जाता है, हमारे डीबी के अंदर भी रहता है और हमारे एआर के भी अंदर रहता है। अब यहाँ पे हमने दो बीएमबीसी बनाए हैं, जो राइट साइड में आप देखेंगे दो बीएमबीसी हैं। तो इनका जो पाइप है आप ध्यान से देखिए, इनका पाइप जो है डीबी के अंदर गया है और डीबी ये जो तीन कोण सा आपको दिख रहा है ये वाला हिस्सा जो डीबी है, तो देखिए यहाँ पे जो बीएमबीसी है, बीएमबीसी का पाइप यहाँ से आया है और यहाँ डीबी के अंदर गया है और डीबी के यहाँ पोर्ट से फिर घूमते हुए यहाँ पे बाहर निकल गया है, ठीक है, एग्जॉस्ट पोर्ट से बाहर निकल गया है। और यहाँ पे एयर प्रेशर जो बीपी का है यहाँ से आ रहा है और यहाँ से घूमते हुए एआर में जा रहा है। तो ब्रेक जब रिलीज है तो बीपी एआर के साथ जुड़ा हुआ है और बीएमबीसी किसी के साथ जुड़ा हुआ नहीं है, बल्कि उसका पोर्ट एग्जॉस्ट पोर्ट के साथ जुड़ा हुआ है। अब हम अगले स्लाइड में चलते हैं। देखिए एक बार हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ, नीचे हमारा जो बीपी है, ब्रेक पाइप है, वो प्रेशर लो हुआ। हमारे ड्राइवर ने प्रेशर को लो किया और डीबी का प्रेशर कम हो गया, ग्रीन से अब वो येलो हो गया डीबी का प्रेशर, ठीक है। अब क्या हुआ, अब देखिए एआर का पाइप जो है बीएमबीसी के पाइप के साथ जुड़ गया है, यानी कि अभी आप ग्रीन बॉल को जो दौड़ते हुए देख रहे हैं ये एआर का प्रेशर है जो एआर से निकल रहा है और बीएमबीसी के अंदर जा रहा है। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। एआर में प्रेशर रिजर्व रहता है, जैसे ही डीबी के प्रेशर को डाउन करता है, यानी कि बीपी के प्रेशर को जैसे ही ड्राइवर कम करता है तो यहाँ पे डीबी का भी प्रेशर कम होता है, और जैसे ही डीबी का प्रेशर कम होता है डीबी सेंस कर लेता है इस चीज को कि प्रेशर कम हुआ है, और यहाँ पे वो क्या करता है, एआर को बीएमबीसी के साथ जोड़ देता है। एआर का प्रेशर निकलता है, बीएमबीसी में चला जाता है और ब्रेक लग जाता है। अब देखिए ये मैंने ये वीडियो मैंने सिर्फ इसलिए बनाया है कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, आप लोगों के दिमाग में ये चीज क्लियर हो जाए कि डीबी लगभग लगभग कैसे काम करता है। हालांकि डीबी इससे लगभग हजार गुना और चीजें करता है और भी बहुत सी चीजें इसमें होती है, लेकिन ये बेसिक है कि डीबी कुछ इस प्रकार से काम करता है। जब वहां चार्ज उसका बीपी का प्रेशर कम किया जाता है तो एआर के प्रेशर को भेज देता है बीएमबीसी में और इस तरह से ब्रेक अप्लाई हो जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि ये चीज आपके समझ में आई होगी। और देखिए जैसे ही फिर नीचे प्रेशर बढ़ाया जाता है तो क्या होता है, देखिए बीएमबीसी का प्रेशर निकल के बाहर आ रहा है। अब देखिए बीएमबीसी जो बीएमबीसी जो हमारे हैं वहां से ग्रीन कलर के दो बॉल निकल रहे हैं जो कि एयर प्रेशर को दर्शा रहे हैं, और वो यहाँ बाहर निकल जा रहे हैं वातावरण में। और ऊपर आप देखेंगे तो जो रेड कलर का बॉल है वो बीपी से, वो बीपी का एयर प्रेशर है, वो वहाँ से सीधा अब एआर में जा रहा है। यानी जैसे ही ब्रेक रिलीज हुआ हमारा बीपी से एआर चार्ज होने लगा और बीएमबीसी वन और बीएमबीसी टू का जो प्रेशर है वो बाहर वातावरण में निकलने लगा और ब्रेक रिलीज हो गया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा कि आखिर हमारा डीबी कैसे वर्क करता है। हालांकि डीबी मैंने पहले भी कहा, डीबी का काम सिर्फ इतना ही नहीं है, डीबी और भी बहुत सी चीज़ें करता है। और पूरा ब्रेकिंग सिस्टम बस इतना ही नहीं है, ब्रेकिंग सिस्टम पूरी अपने आप में एक किताब है और उसको समझने के लिए एक वीडियो से नहीं समझ सकता है कोई, कम से कम ऐसे सौ वीडियो लग जाएंगे पूरे ब्रेकिंग सिस्टम को अगर समझाया जाए तो। फिर भी मैं आगे कोशिश करूंगा कि ब्रेकिंग सिस्टम से इंपॉर्टेंट सवाल जवाब और इंपॉर्टेंट जानकारियां आप लोगों को देता रहूं। जैसे अगले वीडियोस में मैंने सोचा है बताने के लिए आपको सेंसिटिविटी और इनसेंसिटिविटी वगैरह क्या होता है वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो का मकसद यही था कि अगर आप C&W एम्प्लॉय हैं तो आप ये चीज़ समझ जाएं कि हमारा डीबी कैसे काम करता है। कई लोग तो ये सोचते हैं कि ट्रेन का जो ब्रेक है वो प्रेशर से लगता है, फिर कोई कहता है कि प्रेशर डाउन होता है तब ब्रेक लगता है। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर प्रेशर डाउन होने से फिर प्रेशर से कैसे लगता है। तो देखिए, प्रेशर डाउन होने से एआर का प्रेशर बीएमबीसी में जाता है। अगर आप ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि डीबी कैसे काम करता है और ब्रेकिंग सिस्टम कैसे काम करता है। आपको ये जानकारी कैसे लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।